Hello friends and welcome back to my channel. लेके आई हूँ आज फिर से कुछ अमेजिंग से किचन टिप्स जो आपका काम आसान करेगा। पसंद आती है वीडियो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करेगा। चलिए लेट्स स्टार्ट।
चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर वन देख लेते हैं। तो आज मैं आपको एक जुगाड़ बताऊंगी। अगर आपके पास धनिया कम है और कोई गेस्ट आ रहे हैं, आपको चटनी बनानी है, कैसे बनाए जिससे इसका स्वाद भी बढ़ जाए और इसकी क्वांटिटी भी बढ़ जाए। तो धनिया ले लिया है, थोड़ा सा अदरक, लहसुन और हरी मिर्च आपके हिसाब से डाल दे जैसे तीखा पसंद है। इसमें अब कुछ और मसाले ऐड करेंगे जिससे बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट और चटपटी बन जाएगी। जैसे कच्चा जीरा एक चम्मच ज़रूर डालें, नमक डाल दे, थोड़ा सा ही डालिएगा क्योंकि अब हम इसमें डालेंगे चाट मसाला। चाट मसाला में भी नमक होता है, इसे संभल के डालिएगा। क्वांटिटी बढ़ाने के लिए फ्रेंड्स हम इसमें डालेंगे नमकीन। कोई भी नमकीन अगर आपके पास हो तो वो आप इसमें डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ चार चम्मच नमकीन डाल रही हूँ इस तरह से। बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है फ्रेंड्स चटनी, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए आप इसको पीस ले, एकदम गाढ़ी सी इसकी चटनी रेडी कर लें। तो यहाँ मैंने इसे पीस लिया है, देख सकते हैं कलर है, टेक्सचर है, क्या बढ़िया आया है और कितनी गाढ़ी ये चटनी बनी है। क्योंकि नमकीन में बेसन होता है, सारे मसाले होते हैं, इनफैक्ट मूंगफली और चना दाल वगैरह भी होता है, तो बहुत ज़्यादा टेस्टी ये चटनी बन जाती है, एकदम डिफरेंट स्टाइल की चटनी। तो बोर हो चुके हैं हरी चटनी या कम है आपके पास धनिया, तो आप इस टाइप से चटनी बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। कैसी लगी टिप कमेंट करें। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप डेफिनेटली आपको पसंद आएगी। तो आज मैं आपको एक ऐसी रेसिपी बचे हुए चावल से बताने वाली हूँ जिसके सामने पकोड़े भी फेल है। तो बचे हुए चावल ले लिए हैं और कम तेल में ये नाश्ता बनने वाला है। और इसमें मैं डाल दूंगी एक प्याज, एकदम बारीक काट के मैंने ले लिया है प्याज। और साथ ही में मैंने एक आलू को ग्रेट करके यानी कद्दूकस करके ले लिया है और इसे दो से तीन पानी से वॉश कर लिया था ताकि इसका स्टार्च निकल जाए। इसको निचोड़ के हम डाल देंगे, कद्दूकस करके ही लीजिएगा फ्रेंड्स पटेटो, बहुत ज़्यादा टेस्टी और करारी ये रेसिपी बनती है। तो मैंने ये आलू और प्याज दोनों डाल दिए हैं। हरा धनिया डाल देंगे फ्रेशनेस के लिए। हरी मिर्ची मैंने दो चॉप करके डाल दी है, आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं। बाइंडिंग के लिए यहाँ मैं बेसन यूज़ कर रही हूँ, तो तीन टेबलस्पून के अराउंड बेसन ले लें, डिपेंड्स कि आपके चावल कितने हैं। एक से डेढ़ चम्मच आप धनिया का पाउडर डाल दें, आधा चम्मच हल्दी डाल दें, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर क्योंकि हमने हरी मिर्च भी ऐड करी है, तीखा आप आपके हिसाब से ले लें, और नमक डाल दें स्वाद अनुसार। एक चम्मच आप डाल दें भुना जीरा का पाउडर और ये सफ़ेद तिल ज़रूर डालेगा, इस रेसिपी की ये जान है और एक क्रंची बाइट भी आएगा। आधा चम्मच शुगर भी डालिएगा फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा टेस्टी ये रेसिपी बनेगी। और एक चम्मच चाट मसाला चटपटा बनाने के लिए, वैसे आप पाव भाजी मसाला भी इसमें ऐड कर सकते हैं या शेजवान भी ऐड कर सकते हैं। सारी चीज़ें आ गई हैं, अभी हम इसे हाथ से इस तरह से मिक्स करेंगे। अब हमें इसे बिना पानी के अच्छी तरह से मिक्स करना है।
अगर आपको लगे कि आपका जो मिक्सचर है काफ़ी ड्राई है तो आप क्या करें, दो से तीन चम्मच इसमें पानी ऐड कर ले। बट मुझे लग रहा है ये ठीक होगा क्योंकि ऑनियन वगैरह का भी पानी छूटता है। तो देखिए एकदम परफेक्टली डन है। हथेली पे थोड़ा सा ऑयल लगा के इस तरह से इसको शेप दे दूँगी। तो यहाँ मैं टिक्कियाँ बना रही हूँ, पर थोड़ी पतली वाली ताकि ये करारी बने। वैसे आपको जो शेप चाहिए वो शेप आप बना सकते हैं। तो इसी तरह से सारी रेडी कर लूँगी। यहाँ मैंने पैन रख दिया है, जैसे मैंने पहले बताया हम कम तेल में इसे बनाने वाले हैं, डीप फ्राई ना करके इस तरह से हम इसे बनाएँगे। तो पैन में तेल डाल दिया है, तेल गर्म होने के बाद ही आप टिक्कियाँ डालें इस तरह से। ये देखिए एकदम करारी, सच बताती हूँ पकौड़े इसके आगे फेल है, इतनी करारी और क्रिस्पी मज़ेदार और चटपटी ये जो बचे हुए चावल की रेसिपी है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। तो आप चाहे तो जैसे मैंने बताया पहले तैयार करके रख दे और डाले, या तो फिर आप डायरेक्टली हाथों से इस तरह से रखते जा सकते हैं। अब इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छी तरह से होने दें। गोल्डन ब्राउन एक साइड हो जाएगा तभी आप इसे पलटे। जल्दबाजी बिल्कुल ना करें, अदरवाइज ये टूट भी सकता है फ्रेंड्स, इसलिए आराम से करिएगा। तो अब दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ये देखिए अच्छी तरह से ब्राउनिंग आई है। तो मैं एक दूसरा स्पैचुला ले ले या एक छुरी ले ले, तो दो चीज़ आप ले ले और इस तरह से आप इसको पलट ले। ये देखिए, और दूसरी साइड भी आप उसी तरह से इसे होने दें। ये देखिए दूसरे साइड भी आपको ब्राउन होने तक इसे कर लेना है। तो वो मैंने निकाल लिया है और इसी ऑयल में मैं फिर से दूसरा बैच को कर लेती हूँ शैलो फ्राई। तो देखिए फ्रेंड्स, करारी बचे हुए चावल से एकदम चटपटा ये नाश्ता रेडी है। सच बताना, मुँह में पानी आया या नहीं, इसे केचप के साथ सर्व करें या इसी तरह से भी एंजॉय करें, ऊपर दही डाल दे और सारी चटनियाँ डाल के इसका चाट बना के खाए, मज़ा आ जाने वाला है। एकदम गर्मा गर्म क्रिस्पी ये एकदम नए तरीके का नाश्ता मैंने आज आपको बताया है। कैसी लगी ये रेसिपी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है, तो ये दूध को लेकर है। मैं इस तरह से अमूल का दूध लाती हूँ फ्रेंड्स, और सुबह सुबह जब पैकेट आता है तो इस तरह से इसकी मलाई इस तरह से पैकेट पे ही अंदर लगी रहती है। कई बार हम क्या करते हैं, जल्दबाजी में इसी तरह से दूध निकाल लेते हैं और सारी इसकी जो मलाई है वो अंदर ही रह जाती है। इसको निकालने का तरीका ये है कि आप दोनों हथेलियों के बीच में आप इस तरह से पैकेट को रब करें, अच्छी तरह से आप रब करें दस सेकेंड के लिए। ये देखिए सारी जो मलाई जो पैकेट के अंदर लगी है वो सारी दूध में आ जाएगी। तो इस तरह से आपको इसको रब कर लेना है। ये देखिए बिल्कुल भी मलाई नहीं है, आप ये देख सकते हैं। बाद में मैं आपको निकाल के भी बताऊंगी। तो ये पैकेट को भी इस तरह से कर लेंगे। अगर आपके पास टाइम है तो ऑब्वियसली आप आधा एक घंटा इसी तरह से छोड़ दे, बाद में इसको गर्म कर सकते हैं। बट टाइम नहीं है, सुबह जल्दबाजी होती है, चाय बनानी होती है, बच्चों के लिए दूध बनाना होता है, तो आप इस टाइप की ट्रिक फॉलो कर सकते हैं।
इस टाइप की टिप्स आपको ढेरों लोगों ने यूट्यूब पे बताई होगी कि दूध के पैकेट को इस तरह से गर्म करें, बिल्कुल भी गैस वेस्ट ना करें और दूध के पैकेट भी फट सकता है तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। मैं एकदम जेन्युइन टिप आपको बताती हूँ, मैं नॉर्मल हाउस वाइफ की तरह ही आपको सजेस्ट करती हूँ। तो मैं सही बोल रही हूँ कि नहीं उसके लिए ज़रूर कमेंट करिएगा फ्रेंड्स। और यहाँ ये देखिए दूध का पैकेट भी आप पूरा उसका जो हिस्सा है वो ना कट करके इसी तरह से आप कट करें जैसे मैं कट करके बताया है, क्योंकि जब हम कचरे में फेंकते हैं तो गाय वगैरह खा लेते हैं कचरा तो उनके पेट में प्लास्टिक चला जाता है, तो ये अच्छी बात नहीं है। और फिर छोटे-छोटे प्लास्टिक के टुकड़े मिलते भी नहीं हैं, तो इस तरह से आप कट करें दूध का पैकेट। मैंने पहले भी ये टिप आपसे शेयर करी थी और देख सकते हैं पैकेट पे बिल्कुल भी मलाई नहीं लगी है, यानी कि सारी की सारी मलाई हमारी दूध में आ चुकी है। बहुत ही सिंपल तरीका है, ना कोई आपको गैस जलाना है, कुछ नहीं करना है, बस दोनों हथेलियों के बीच में आपको 10 सेकंड के लिए रब करना है पैकेट और सारी की सारी मलाई निकल के आ जाएगी। है ना, बहुत ही आसान ट्रिक। लोग इसे क्यों कॉम्प्लिकेटेड कर देते हैं मुझे नहीं पता। कैसी लगी आपको ये टिप, पसंद आई है तो दूसरों को शेयर जरूर करिएगा।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की Amazing Tips? कौन सी टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई उसके लिए ज़रूर कमेंट करिएगा। कोई भी फीडबैक हो, सजेशन हो या रिक्वेस्ट हो तो मुझे ज़रूर लिख के भेजिएगा। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ तो एक लाइक कर दीजिएगा। अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो डेफिनेटली आपको पसंद आई होगी। इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और भी अच्छे वीडियो बनाने के लिए। शेयर कीजिएगा आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे। सब्सक्राइब कीजिए घंटे के साथ ताकि सारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Till then take care, bye bye.